Hello friends, welcome to my channel in our gardeningexperieince में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जानेंगे बेबी टीयर्स के बारे में। बेबी टीयर्स प्रोपोगेट कैसे करना है, केयर कैसे करनी है, फर्टिलाइज़र कौन सा देना है और मिट्टी कैसी चाहिए, इसकी सॉइल मिक्सचर कैसा बनाना है और उसके साथ ही इसकी Sunlight की रिक्वायरमेंट क्या है। फ्रेंड्स, बेबी टीयर्स एक्चुअली एक सकुलेंट है। इसके लीफ में Water स्टोर रहता है और ये बहुत ही जल्दी प्रोपोगेट हो जाता है। और इसकी एक ख़ास बात है, ये ऑल सीजनल ग्रोथ करने वाला प्लांट है। किसी भी सीज़न में इसकी कटिंग, छोटी सी कटिंग बहुत जल्दी से प्रोपोगेट हो जाती है। मई मंथ में भी इसकी कटिंग बहुत जल्दी से रूट फॉर्म कर लेती है और इसे पिंक कलर के फ्लावर्स आते हैं जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं प्लांट पे। ये देखिए, ये भी एक नया ही प्लांट है। लगभग इसकी दो महीने पहले कटिंग मैंने लगाई थी। कितना खूबसूरत लग रहा है और हेल्दी भी है। बस दो कटिंग है इस पॉट में, छोटे से पॉट में ये चल जाता है। ये भी इसकी एक खासियत है। छोटी सी कटिंग, चार लीव्स हो कटिंग को तो भी ये चल जाता है और पतली कटिंग हो या थोड़ी सी मोटी वाली, दोनों भी कटिंग इसके चल जाते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो सकुलेंट है, ये जो प्लांट है, ये हैंगिंग के लिए बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। हैंगिंग प्लांटर में लगाने के लिए ये बहुत ही फास्ट ग्रोइंग प्लांट है। अगर आपको हैंगिंग इसका तैयार करना हो तो दो महीने में ये रेडी हो जाता है। और फ्रेंड्स, इसका एक Experience है मुझे, ये जो प्लांट है इसकी कटिंग है तो कटिंग Soil और सैंड के जो मिक्सचर होता है वो मिक्सचर में बहुत जल्दी से ये कटिंग चल जाती है। और अगर हमने इससे महीने में एक भी बार फर्टिलाइज़र अप्लाई किया, लिक्विड फर्टिलाइज़र हो या सूखा हुआ फर्टिलाइज़र हो, तो दोनों भी फर्टिलाइज़र इसे पसंद है और ये बहुत जल्दी से ग्रोथ करने लगता है और ये दिखता भी बहुत खूबसूरत है। फ्रेंड्स, इस प्लांट की बहुत ज़रूरी बात मैं बताने वाली हूँ कि ये जो प्लांट है आपको बाय करने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी नर्सरी से आपको लाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप के पास कोई गार्डनर फ्रेंड है तो उसके पास ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा, या आपके नेबर के पास तो ज़रूर होगा, या आपके रिलेटिव के पास ज़रूर होगा। दो छोटे से कटिंग आपने अगर इस महीने लगा दिए तो नेक्स्ट मंथ में बहुत ज़्यादा इसकी ग्रोथ हो जाती है। आप बहुत सारे कटिंग इसके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इजी टू ग्रो है, बहुत ही इजी टू मेंटेन है।
और इसकी वाटर रिक्वायरमेंट ऐसी है फ्रेंड, जब इसका वाटर सूख जाए तभी इसे वाटरिंग करनी है। डेली इसे वाटरिंग की कुछ ज़रूरत नहीं है। और एक बात है फ्रेंड्स, ये प्लांट आप सेमी शेड में, शेड में और टोटली धूप में भी लगा सकते हैं। बहुत जल्दी से ग्रोथ करता है। सिर्फ ये जो प्लांट है शेड में अगर ग्रोथ कर रहा है तो इसे फ्लावरिंग नहीं होंगी। और एक इसकी केयर ये होगी, अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसके ब्रांचेस चाहिए, प्लांट अगर बुशी बनाना हो तो इसके फ्लावर जब स्पेंड हो जाते हैं तो इससे सीड आ जाने लगते हैं, तो ये आपको हटा देना है। क्योंकि इससे क्या होता है कि आपके जो प्लांट की डंडी है, आप देख रहे हैं जो प्लांट की ब्रांचेस है, तो वो ज़्यादा कड़क हो जाती है। तो कड़क हो जाने के बाद इसको ब्रांचेस आते नहीं है ज़्यादा से ज़्यादा। तो छोटी सी केयर यही है कि इसके जो वेस्ट फ्लावर है और सीड अगर बन भी गया हो तो इसे निकाल देना है, क्योंकि हमको इसके सीड की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। कटिंग से ये इजीली ग्रो कर जाता है। तो फ्रेंड्स, सभी मौसम में ये लगने वाला पौधा है, उसके साथ शेड में ये लगाया हुआ है तो यहाँ भी ये अच्छे से चलेगा और पूरे धूप में भी बहुत अच्छे से चलेगा और सेमी शेड में भी ये अच्छे से चलेगा। तो हर मौसम में आप इसे लगा सकते हैं, हर कंडीशन में आप इसे ग्रो कर सकते हैं। हैंगिंग में लगाए या फिर छोटे बड़े पॉट में लगाए, छोटे से पॉट में भी बहुत अच्छे से ये चल जाता है और बड़े पॉट में तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ करता है। देखिए बहुत खूबसूरत लगता है, इसके पिंक कलर के फ्लावर बहुत अट्रैक्टिव होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। बस छोटे से कटिंग से ये स्टार्ट हो जाता है। तो आपको ये baby sunrose प्लांट के बारे में इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो, इंफॉर्मेटिव लगी हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye and happy gardening.